English पढ़ना और बोलना सीखने के लिए आपको किसी स्कूल या यूनिवर्सिटी जाने की ज़रूरत नहीं है। Guys, क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपको क्लास में सबके सामने खड़ा करके बोला गया हो कि इस English के पैराग्राफ को पढ़कर सुनाओ और आपकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई हो? Guys, मुझे आपके बारे में तो नहीं पता, बट मेरे साथ ऐसा ज़रूर हुआ है। Today I am going to share my story with you. जब मैं फिफ्थ पास करके क्लास सिक्स में गई तो आप जानते हैं कि प्राइमरी तक आप कितने वर्ड सीख सकते हैं। उस समय तक मुझे पढ़ना नहीं आता था अच्छे से, मैं वर्ड्स जानती थी बट बहुत ज़्यादा नहीं जानती थी। तो जब मुझे क्लास में खड़ा किया गया पहली बार तो मुझे पढ़ना तो नहीं आता था अच्छे से, तो मैं इस डर से कि लोग हंसे ना, मैंने पढ़ने से मना कर दिया। बट उस दिन के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि मुझे ये आना ही आना चाहिए, क्योंकि क्लास में आज नहीं तो कल तो मुझे खड़ा होना ही है। तो मैंने एक चीज़ की, मैंने पूरी कोशिश की कि मैं पढ़ना सीखूं, पर कैसे, कोई साधन नहीं था मेरे पास, कोई ट्यूशन क्लास नहीं थी जहां मैं कुछ पूछ सकूं। मेरी एक फ्रेंड थी जो कि ट्यूशन क्लास लेती थी और वहां पर उसे पढ़ना सिखाया गया था। तो मैंने पूरी कोशिश की कि मैं जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनको ध्यान से सुनूं, एक एक वर्ड को ध्यान से सुनने की कोशिश करना मैंने शुरू कर दिया। हर दिन जब कोई पढ़ता था उस पर पूरा फोकस रखती थी मैं कि उसको क्या बोल रहा है। इस तरीके से करके मैं घर पे जाके बहुत सारी प्रैक्टिस करती थी। मतलब घर पर जाकर मैं बार बार उस पैराग्राफ को तब तक पढ़ती थी जब तक मैं अपनी फ्रेंड की तरह बोलने ना लग जाऊं। तो Guys, ऐसा करते करते मुझे सभी वर्ड्स आते गए और मैं सीखती गई। लेकिन मैंने ठान लिया है Guys कि मैं आपके साथ ऐसा नहीं होने दूंगी जहां आपको स्ट्रगल करनी पड़े English पढ़ना सीखने के लिए। आज की ये वीडियो ख़ास आपके लिए है, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब से आप English पढ़ेंगे भी, बोलेंगे भी, कोई भी वर्ड हो आप आराम से पढ़ लेंगे। आप जानते हैं ना कि English में बहुत सारे एक्सेप्शंस भरे हैं, बहुत सारे अपवाद हैं, बट मैं आपको सब कुछ बताऊंगी, बस आप वीडियो में एंड तक बने रहें। Hey guys, my name is Kanchan, you are watching me on English Connection. Guys, अगर आपको लगता है कि मुझे English बिल्कुल नहीं आती तो घबराएं नहीं। अगर आपको ABCD आती है ना तो भी आप English बोल सकते हैं, पढ़ तो बहुत ही आराम से सकते हैं, क्योंकि आज मैं आपको ऐसे tricks ही दे रही हूँ। Guys सुनिए, अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो के बाद मैं इसकी पार्ट टू भी लेकर आऊँ तो आपको तीन काम करने होंगे। पहला काम, पिछली वीडियो मैंने 5000 लाइक्स मांगे थे, आप सभी ने मुझे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड लाइक्स दिए हैं, उससे भी ज़्यादा। तो इस वीडियो में मेरा टारगेट है कि टेन थाउजेंड लाइक्स आप कर दें तो मैं पार्ट टू लेकर आ जाऊंगी। दूसरा काम आप करेंगे कि आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है दिल मांगे मोर, क्योंकि मेरा दिल तो मांग रहा है मोर। जी हाँ, मेरा दिल मांग रहा है कि मैं और भी तरीके से आपको सिखा सकूं, तो आपको लिखना है दिल मांगे मोर। और तीसरा काम सबसे इंपॉर्टेंट, आपको इस वीडियो को कम से कम तीन लोगों को शेयर करना है।
आपने पिछली वीडियो में भी किया, इस वीडियो में भी मदद कीजिए। मदद मेरी नहीं, उन सभी बच्चों की जो भारत में है। Guys, मैं चाहती हूँ भारत का एक एक बच्चा, चाहे वो किसी छोटे से गांव के किसी छोटे से कोने में ही क्यों ना हो, हर बच्चा फर्राटेदार English बोल सके। तो उन सबकी मदद कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो Guys, मैं आपको बता दूं कि अगर आप ए से लेके जेड तक के लेटर्स के साउंड को समझ लेंगे तो सब कुछ चुटकियों का खेल बन जाएगा आपके लिए। और इसमें भी कुछ भी मुश्किल नहीं है। ये जो ए ई आई ओ, ये जो दिख रहे हैं ना, ए ई आई ओ और यू, और साथ ही साथ ये वाई भी है हमारे पास, इनके कई सारे साउंड्स हैं, तो इन पर हम आगे चर्चा करेंगे। पहले हम इनको समझ लेते हैं जिनके एक एक साउंड्स हैं, ठीक है। तो बी का ब, सी का कभी स आता है कभी क, वो आप प्रैक्टिस के साथ सीख जाएंगे। डी का साउंड है ड, एफ का साउंड है फ, जी का साउंड कभी ग आता है कभी ज आता है, एच का साउंड है ह, जे का साउंड है ज, के का साउंड है क, एल का साउंड है ल। जब आप प्रोनाउंस करेंगे तो यही सब सुनने में आएगा आपको। एम का साउंड है म, एन का साउंड है न, पी का साउंड है प, क्यू का साउंड है क या फिर क्व कह सकते हैं, कभी कभी ऐसे समझ में आएगा। आर का साउंड है र, एस का साउंड होता है स, बट समटाइम्स कुछ दो चार वर्ड्स में आपको श भी समझ में आएगा। टी का साउंड है ट, वी का साउंड है व, और डब्ल्यू का साउंड थोड़ा सा व करके आता है, ठीक, लगभग सिमिलर ही है वी से। एक्स का साउंड होता है क्स या फिर ज, और वाई का साउंड हम आगे बात करेंगे। जेड का साउंड होता है ज, ज नहीं होता है, ये होता है ज, ठीक। और यहाँ पे आप देखें, हम बात करेंगे एफ की, ठीक, तो यहाँ पे ये फ है, तो ये ज और ये फ, इस पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा कि हमें इन्हें फ बोलना है, फ नहीं बोलना। अब यहाँ देखते हैं Guys, जब भी आपको दो लेटर्स एक साथ दिखें तो इनका साउंड वही होता है जो सिंगल लेटर का होता है। तो जब एल का साउंड ल तो डबल एल का साउंड भी ल, एफ का साउंड फ, डबल एफ का साउंड भी फ, टी का साउंड ट तो डबल टी का साउंड भी ट। हिंदी के नामों को जब आप English में बनाते हैं तब आप वहाँ आधे अक्षर के लिए एक लेटर पूरा यूज़ कर लेते हैं। जैसे अगर आपको बोलना है भल्लार तो आप B H A L L A A R बोलेंगे, वहाँ आप आधा ल के लिए एल यूज़ करते हैं। बट English में आप भले ही दो लेटर्स को एक साथ पाएँ लेकिन वहाँ कोई आधा अक्षर वाला साउंड नहीं होता, ठीक। तो ये है बिल, ये है ऑफ, ये है किटन, ये है फिज, ये है एग, ये है ऑड, ये है सॉरो, कोई आधा अक्षर नहीं सुनाई दिया। अब यहाँ आते हैं सी के को जब जोड़ते हैं तो साउंड आता है क, जैसे के का साउंड क वैसे सी के का भी साउंड क। So D U C K duck. C H में देखिए यहाँ पर सी एच का साउंड है च, ठीक, तो सी एच ई सी के हम बोलेंगे चेक, ये च साउंड ये क साउंड। और उसी तरीके से टी सी एच का साउंड भी च ही होता है, so M A T C H match. S H का साउंड है श, अगर एस है तो आप स बोलते हैं, एस एच है तो श बोलते हैं। ये है मैश। टी एच के साउंड दो होते हैं, कभी द होता है कभी स होता है। ये आप धीरे धीरे समझ जाएंगे प्रैक्टिस के ज़रिए। टी एच ई द बोलें या तो जी बोलेंगे, और इससे यहाँ पर टी एच जो है इसे हम बोलते हैं थ, हेल्थी। ओके, अब आते हैं पी एच पे। पी एच का साउंड है फ, तो जो एफ का साउंड है वही पी एच का भी साउंड है फ, तो फ के लिए हम दोनों यूज़ करते हैं। क्यू यू का साउंड आता है क्व, so Q U double E N queen, क्व का साउंड। क्लियर? अब देखिए मैंने कहा आपसे ए ई आई ओ यू साथ ही वाई, इनको समझें, इनके अलग अलग साउंड्स हैं। और अभी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अरे इतने सारे, बट जैसे जैसे मैं आपको आगे सिखाऊंगी ना बहुत ही आसान लगेगा आपको। तो देखिए सबसे पहले तो ए का साउंड आता है ए, जैसे कि यहाँ देखिए बैट। फिर आता है आ साउंड जैसे कार। फिर है ए साउंड, ए को हम कभी ए बोलते हैं, कुछ लोग अ बोलते हैं। और एक ए है लॉन्ग साउंड जैसे कि मे, ठीक है, तो ए शॉर्ट साउंड और ए लॉन्ग साउंड। अब ई पे आते हैं, ई का साउंड ए भी आता है जैसे बेड, अ भी आता है। अब देखिए यहाँ mother, M O T H E R, यहाँ अ साउंड है इसका, डबल ई कर दिया तो ये हो गया ई साउंड, सीन। उसी तरीके से आई के साउंड में आए तो सबसे पहले छोटा सा शॉर्ट आई साउंड है जो कि है ई, तो ये है हिट। और आई साउंड भी है, यहाँ देखिए एन आई एन ई हम क्या बोलते हैं, नाइन। अ साउंड है जबकि आई के बाद आर है, दिख रहा होगा फर्स्ट। आई साउंड भी आता है, यहाँ देखिए आई आर ई हायर, ठीक, H I R E higher. O sound में आते हैं तो ओ का ओ साउंड होता है मोड, अ साउंड भी है सन, ओ साउंड आता है कॉट, ऊ साउंड है जू, और छोटा ऊ, ये ऊ मतलब कि आपको लॉन्ग साउंड हो गया ऊ जिसे बोलेंगे जू, और उ जो कि शॉर्ट साउंड है वो है गुड में। सब आपको आसानी से समझ में आएगा। अभी यू का साउंड है उ, पुल, और अ भी है देखिए but, B U T but, H U T hut, तो यू का साउंड अ भी है। आ भी है जब इसके बाद वाई है बाय, और लॉन्ग साउंड, लॉन्ग ऊ का साउंड आता है जून, और यू का भी साउंड आता है देखिए क्यूट, यू आ गया पूरा क्यूट। वाई साउंड देखिए, य तो होता ही है, वाई से य होता है, यक हो गया यहाँ पे आपको दिख रहा है, बट ई भी है जिम, ई शॉर्ट साउंड, और यहाँ लॉन्ग साउंड भी है सॉरी, और आई साउंड भी है माई। तो वाई भी एक तरीके से वाउल का ही काम करता है, मात्राओं का काम करता है। अब आगे बढ़ें, अब मैं आपको सभी tricks देती हूँ कि कैसे आप चुटकियों में समझ पाएँ और पढ़ पाएँ। तो देखिए जब टू एंड थ्री लेटर्स के वर्ड्स हो ना, जब दो या तीन लेटर्स के वर्ड्स हों तो उनमें जो ये पांचों आपको वाउल्स दिख रहे हैं ना, इनके साउंड को पहले समझेंगे। जब थ्री लेटर के वर्ड्स होते हैं या टू लेटर के, तो उसमें एक ही वाउल होता है ज़्यादातर, कई बार आपको दो भी मिल जाएंगे, बट जब एक ही वाउल है, दो और तीन लेटर के वर्ड्स हैं, तो जो ए का साउंड होगा वो शॉर्ट होगा और होगा ए।
ठीक, तो आप देख सकते हैं B A G P A N, इन सब के साउंड को मैं बोलती जाती हूँ, ध्यान दीजिएगा ए का साउंड आएगा। Bag, pan, tap, tax, has, ant. अब ज़रूरी नहीं है कि बीच में तो ही ऐसा आएगा, देखिए शुरू में हो गया एंट, एड, एंड, वहाँ भी ए का साउंड आता है, एज, एंड। अब ये दो लेटर्स के हैं, इन्हें भी हम एज और एन, तो कौन सा साउंड आया? ए। तो जब भी आप छोटा सा कोई वर्ड देख रहे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ एक वाउल दिख रहा है आपको ए, तो उसका साउंड है ए। अब यहाँ आते हैं, यहाँ देखिए ये भी छोटे छोटे वर्ड्स हैं, दो लेटर्स तीन लेटर्स के वर्ड्स हैं, और इनमें जो ई का साउंड है, मतलब अगर ई आया हुआ है वाउल, तो हम क्या कर रहे हैं, हम उसका साउंड ले रहे हैं ए, ठीक, जल्दी से। H E N hen, net, bed, let, yes, wax, end. अब देखिए शुरू में है तो भी ए साउंड ही है, एंड, एग। अब ये एक्सेप्शन है, ज़रूरी नहीं है कि हर जगह किसी एक वाउल का साउंड एक होगा, आपने तो देखा ही कई सारे हैं। जब इस तरीके से आए एम ई तो बोलेंगे मी, इसे हम मे नहीं बोलेंगे। डब्ल्यू ई वी, ठीक, अगर डब्ल्यू ई है तो भी हम वी बोलते हैं। क्लियर। अब आगे आते हैं यहाँ पे, अब जब आई है ऐसे वर्ड्स में तो इसका साउंड है शॉर्ट आई जो कि है ई, ठीक, K I D kid, N I B nib, W I G wig, his, hit, rim, lip, six, और I T it, I N in. समझ रहे हैं आप, बहुत ही आसान है। अब आते हैं ओ पे। ओ का शॉर्ट ओ होगा जो कि है ओ। ओ नहीं बोलना है, क्या बोलना है? ओ। तो जब तीन लेटर्स के दिख रहे हैं ना आपको और दो लेटर्स के, तो हम यहाँ ओ पढ़ेंगे। जॉब, टॉप, रॉड, नॉट. अब देखिए शुरू में आ जाए तो ऑफ, ऑड। अब हम इसे ओड, ओफ, नोट, रोड नहीं बोलेंगे, ऑ करके बोलना है। बोल बोल कर प्रैक्टिस करनी है आपको। ओके, ऑफ, ऑन, ऑक्स। अब आगे आते हैं यू पे। आपने चार सीख लिए। अब यू का साउंड जो शॉर्ट साउंड है वो यू नहीं है यहाँ पे, अ है। जब भी आपको दो लेटर्स तीन लेटर्स के वर्ड्स दिख रहे हैं तो वहाँ पे अ साउंड देगा यू। ये अगर आप हिंदी के थ्रू समझते हैं तो आपको लगेगा ऊ साउंड है, बट इंग्लिश के थ्रू समझिए आप, और वो है अ। देखिए T U B tub, G U N gun, J U G jug, C U P cup, R U B rub, B U T but. अब ये जो पूरी दुनिया इसकी बात करती है ना कि बी यू टी बट है तो पी यू टी पुट क्यों है, तो ये जो पुट है ये एक्सेप्शन है।
इसका कोई रूल नहीं है Guys, ये एक्सेप्शन है। हर जगह तो ये अ साउंड दे रहा है ना, बस यहाँ पे ये ऊ साउंड देता है, तो ये एक्सेप्शन है। इंग्लिश तो भरा हुआ ही है अपवादों से, इंग्लिश में बहुत सारे एक्सेप्शंस हैं, हर एक नियम में आपको एक एक्सेप्शन मिल जाएगा। आज भी जो मैं आपको रूल्स दे रही हूँ इसमें आपको बहुत सारे एक्सेप्शंस मिल जाएंगे, बट समझना तो है ना, तभी तो आप सीख पाएंगे, साथ में एक्सेप्शंस को भी समझते जाएंगे। अब यूपी में देखिए अप है, यूएस अस है। क्लियर Guys? अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिले, और आप चाहते हैं कि अगली वीडियो देख पाएँ तो आप बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें। अब आगे आते हैं, आपने अभी टू और थ्री लेटर्स वाले वर्ड्स को समझ लिया कि क्या साउंड है उनमें। अब क्या four and five letter words में भी यही साउंड होंगे? तो ज़्यादातर होंगे अगर एक ही वाउल है तो। वाउल क्या होते हैं? हमारे हिंदी में जो स्वर हैं वो मात्राओं का काम करते हैं, वैसे ही इंग्लिश में ये जो वाउल्स हैं ये भी मात्राओं का काम करते हैं। जब भी कोई वर्ड आप बोलते हैं तो उनमें मात्राओं का काम करते हैं, तो इनका होना तो ज़रूरी होता है इंग्लिश के हर एक वर्ड में। हिंदी में जैसे रमन बोला तो यहाँ पर भी अस्वर है, ठीक, तो अमात्रा हम कह सकते हैं। वैसे ही इंग्लिश में हर एक वर्ड में एक वाउल ज़रूर होगा। अब मैं बोल रही हूँ अगर फोर एंड फाइव लेटर्स के वर्ड्स हैं, मतलब लेटर मतलब होता है अक्षर, तो ये देखिए one two three four, four letters हैं। अब इसमें एक वाउल है अगर, तो इसका साउंड लगभग वही होगा जो आपने पीछे देखा। तो यहाँ भी a sound, trap, stag, band, stamp, flag, bank, flat, pant, ठीक। यहाँ आते ई का वही sound a, cent, rent, bend, stem, desk, self, slept, spend. Clear? एक ही एक वाउल है और तो वाउल्स है नहीं। ई का भी वही साउंड, आई का वही sound, E, link, print, brim, film, milk, skin, strip, drink. और यहाँ आ गए ये एक्सेप्शन, देखिए एक्सेप्शन मैंने आपको दिखा रखा है। इसे आप विंड भी बोलते हैं बट इसे आप वाइंड भी बोलते हैं। तो यहाँ ये विंड है, यहाँ मैं बोल रही हूँ वाइंड है, और ऐसे और भी वर्ड्स हैं, काइंड, माइल्ड, इसे किंड और मिल्ड नहीं पढ़ेंगे, काइंड, माइल्ड, ग्राइंड, वाइल्ड। तो एक ही नियम के अपवाद होते हैं, but most of the time ये मिलेगा आपको। इस तरीके से आप प्रैक्टिस करेंगे। अब बात आती है कि अपवाद आपको पता कैसे चलेंगे। तो Guys सुनने की कोशिश आपको भरपूर करनी है। जैसे मैं अपने क्लासमेट को सुनती थी, आप न्यूज़ चैनल्स को सुनिए, ठीक, बीबीसी न्यूज़ देखिए, वहाँ पर सुनते जाएंगे। जब भी कोई मूवी देखें सब टाइटल्स के साथ देखें, तो जब आप उसे सुन रहे हैं और आपके सामने वो वर्ड्स लिखे हुए हैं, खुद ब खुद आपको समझ आता जाएगा कि वो क्या बोल रहे हैं, ठीक। अब आते हैं ओ का साउंड, यहाँ भी ओ होगा वही जैसे पीछे था, lost, tongs, bond, crop, soft, stop, sock, doll.
क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं। ये आपने सीख लिए वो लेटर्स के वर्ड्स जिनमें कि एक बार एक वाउल आ रहा था और आपने प्रोनाउंस करना सीख लिया। अब क्या है कि वाउल्स और भी तो होते हैं जो यूज़ होते हैं। सी ए पी तो कैप आप पढ़ते हैं, बट सी ए पी के बाद ई लग जाए तो इसे हम केप पढ़ते हैं। क्या? केप। अब देखिए तो इसका मतलब ए फिर कोई कॉन्सोनेंट फिर ई, अगर ये आए मतलब कह लीजिए कि बीच में ए है लास्ट में ई है, तो यहाँ साइलेंट है ई। जितने भी ये वर्ड दिख रहे हैं आपको इन सब में ई साइलेंट है लास्ट वाले, ओके। और ई लगने की वजह से अभी तक देखिए सी ए पी कैप था, बट ई लगने की वजह से ई भले ही साइलेंट है, जो साउंड होगा ए का वो लॉन्ग ए होगा। तो इसे अब हम पढ़ेंगे cape, A sound, okay. So T A P tap, but T A P क्या हो जाएगा? टेप। आई होप कि आप साथ में बोल रहे हो। N A M E name, L A K E lake, G R A T E great. अब ध्यान दें जी और आर जब दो कॉन्सोनेंट साथ में होते हैं तो आधे आधे सुनाई देते हैं। साथ देखिए मैंने वहाँ आपको बताया था अगर एल एल साथ में है तो आधे आधे नहीं सुनाई देंगे, बट जी और आर है तो ये ग्र बना, ग्र, ठीक। तो आधा ग सुनाई दे रहा है र, ग्रेट। अब यहाँ एफ और एल साथ में है तो ये है फ्ल, ठीक, फ्लेम, एफ एल फ्ल, बट एल एल ल, एफ एफ फ, बट एफ एल फ्ल, तो ये हुआ फ्लेम, ठीक। जब दो कॉन्सोनेंट अलग अलग साथ में हो तो वहाँ आप आधा स्वर निकालेंगे, ध्यान रखिएगा। तो ये आपने समझ लिया कि ई लास्ट में है तो हम ए करके बोलते हैं। अब जब आई हो और ई लास्ट में हो तो ई तो साइलेंट है और लॉन्ग आई का साउंड है, अब ई का साउंड नहीं है, अब आई का साउंड है। तो डब्ल्यू आई एन विन होता है, but W I N E wine होता है। ये ट्रिक है आपके लिए, ध्यान रखिएगा, जब भी ई लास्ट में है तो आप खींच के बोलते हैं। तो वो केप था, ये wine, shine, lime, mine, pile. Clear? अब यहाँ आते हैं ओ पे। अब यहाँ पे भी ई साइलेंट रहेगा और अब लॉन्ग ओ होगा। अभी वहाँ ओ था, यहाँ ओ होगा। P O L E pole, M O L E mole, H O P E hope, R O D E road, M O D E mode. अब ओ का साउंड है। अब यहाँ आते हैं यू है और ई है लास्ट में। अगर देखिए यू फिर एक कॉन्सोनेंट फिर ई, तो ई साइलेंट है और अब जो यू का साउंड है वो अ नहीं है, अब यू है। सी यू टी कट होता है but C U T cute होता है, तो you sound आएगा यहाँ। ट्यूब, फ्लूट। अब देखिए ये तो मैंने आपको बता दिया कि ग्रेट, फ्लेम, केम, सेफ इस तरीके से यूज़ होंगे, बट इसी तरीके का साउंड तब भी आएगा जब ए और आई साथ में हो। तो अगर ए है फिर लास्ट में ई है तो ए साउंड आ रहा है खींच के, वैसे ही ए आई का साउंड भी लॉन्ग ए होगा, A. M A I L mail, M A L E भी मेल हुआ और एम ए I L भी मेल हुआ। स्नेल, एस एन स्न, और L, snail, paint, brain, strain, sprain, saint, drain. ये ध्यान रखते जाइएगा। डी आर ड्र, drain, F A I L fail, A I M aim, शुरू में है तो भी ए करके बोलेंगे। एक और चीज़ है, जब ए और वाई साथ में होते हैं तो भी हम लॉन्ग ए प्रोनाउंस करते हैं खींच के। D A Y day, pay, way, tray, away, spray, clay. Clear? अब आगे आते हैं ई और ए। अगर ई और ए साथ में हो, अब देखिए हम साथ साथ में यूज़ कर रहे हैं वाउल्स को। अब ई और ए साथ में हो तब लॉन्ग ई का साउंड आता है। P E A P, E A T eat, B E A D bead, D R E A M dream, P L E A plea, L E A S T least, T R E A T treat, T E A T. ठीक, तो ये भी है, बट यहाँ पर एक चीज़ ट्रिकी भी है कि ई और ए साथ में हो तो शॉर्ट ई का भी साउंड आता है जो कि है ए। ये आप प्रैक्टिस के साथ सीख पाएंगे। जब आप कोई भी चीज़ सबटाइटल्स के साथ सुनेंगे तो आप सुनेंगे और आप मैच करते जाएंगे और सीख जाएंगे। देखिए D E A F deaf बोलते हैं, deaf. R E A D इसे रीड भी बोलते हैं और इसे रेड भी बोलते हैं। First form read, second form read. B R E A D bread, D E A L T dealt, D R E A D dread, sweat, instead. ठीक, तो यहाँ पे ए का साउंड, वहाँ ई का साउंड। क्लियर? अब आगे आते हैं, डबल ई है तो लॉन्ग ई का साउंड आएगा, E. B E E bee, fee, tree, reel, sweet, keen, bleed. ये याद हो जाएगा आपको आसानी से। अब आते हैं, अगर आई ई है साथ में तो भी ई का साउंड आता है, लॉन्ग ई का। और साथ साथ देखते चलिए, ई और वाई है तो भी लॉन्ग ई का साउंड आएगा और सिर्फ वाई है तो भी लॉन्ग ई का साउंड आएगा, खींच के बोलेंगे। Brief, grief, field, yield, priest. I E था, ई वाई है तो key, valley, jockey, hockey, donkey. यहाँ पर लास्ट में सिर्फ वाई है तो भी हम ई करके बोलते हैं, very, ugly, curry, sorry, dirty, petty, empty, sandy. Clear? अब आगे आते हैं आई और ई। जैसा कि मैंने आपको बताया कि लास्ट में ई आए तो आई वाला जो होता है ई साइलेंट होता है और आई को हम आई करके बोलते हैं, पायल, वाइन, शाइन, ये आपको बता दिया। अब यहाँ समझिए, जब आई जी एच आता है तो भी लॉन्ग आई का साउंड होता है, साई। यहाँ जी एच का अलग से साउंड नहीं है, कह सकते हैं कि ये साइलेंट है। Sigh, high, N I G S T night, night, L I G S T light, light, उसी तरीके से फ्राइट। अब यहाँ आते हैं वाई पे, तो बाय, माई, इसका भी वही साउंड है आई का, cry, fry, spy, sky, reply.
क्लियर हो गया। अब आते हैं ओ वाला, मैंने आपको बताया कि ओ हो ई हो तो ई साइलेंट है और ओ को हम ओ बोलते हैं, जैसे पोल मोल होप आपको दिख रहा है। बट यहाँ एक्सेप्शंस भी हैं। एल ओ वी को हम लोव नहीं पढ़ते, लव पढ़ते हैं, इसकी स्पेलिंग आप सभी जानते हैं। सी ओ एम ई कोम नहीं है, कम है। G L O V E glove है। तो ये एक्सेप्शंस हैं हर एक नियम में, इनकी आप प्रैक्टिस साथ में करते जाइए। ओ ए है तो भी आपका लॉन्ग ओ साउंड आएगा ओ करके, सिर्फ ओ है तो भी ओ होगा। बट आप देख सकते हैं वहाँ पे जो था वो स्ट्रक्चर कुछ अलग था, पी ओ टी पॉट इस तरीके से था, बट यहाँ सो गो नो, यहाँ ओल्ड रोल टोल्ड। अब यहाँ देखिए ओ ए के है oak boat goat soap loaf oats coax. यहाँ ओ डब्ल्यू है, इसका भी साउंड ओ है, तो ध्यान दें जब हम मैच कर रहे हैं ओ के साथ ए, ओ के साथ डब्ल्यू, साउंड ओ का आ रहा है। L O W low, bowl, crow, yellow, window, snow, glow, sorrow. Clear? तो इस तरीके से आप आदत डालते जाएंगे। अब आते हैं, ये भी मैंने आपको बताया यू है ई है तो क्या होता है, यहाँ पे यू का साउंड आता है ये वाला, तो क्यू, फ्लूट, म्यूट। अब यहाँ ये ई डब्ल्यू अगर है तो भी लॉन्ग यू साउंड आएगा, new, news, stew, crew, strew, U sound. Last में ई डब्ल्यू को क्या बोलेंगे, यू, यू करके। अब यहाँ आते हैं यू और ई साथ में तो भी लॉन्ग यू साउंड आएगा, hue, glue, true, value, clue. तो ई डब्ल्यू हो या यू ई हो, कैसे बोलेंगे, यू करके, ठीक। अब आगे आते हैं, यहाँ ध्यान दीजिए E R I R U R, यहाँ पे ई आई और यू इनका साउंड है अ, तो अर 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 तीनों आ जाएं, आपको पढ़ना है अर, ना तो एर बोलना है, ना तो इर बोलना है, ना तो यूर बोलना है, अर अर अर। ये आदत डाल लेंगे आप। H E R her, verb, term, herd, person. यहाँ देखिए बर्ड, गर्ल, स्टर, इसे स्टिर नहीं बोलते, स्टर बोलते हैं, स्टर, फ्लर्ट, स्वर्ल। अब एक बात आपको यहीं बता दूं कि जब एस आता है शुरू में, ठीक, और उसके बाद कोई कॉन्सोनेंट आता है तो उसे आप बहुत सारे लोग, जैसे स्कूल है, क्या है ये school, S C H O O L, इसे हम स्कूल बोलते हैं, बट बहुत सारे लोग इसे स्कूल बोलते हैं। वो बोलते वक्त हिंदी वाली आदत होती है ना, तो वो बोल देते हैं स्कूल, स्कूल बोल देते हैं, सॉरी, बट ये इस नहीं है, ये आधा स है, इसे आप बोलेंगे स्कूल, स्कूल, तो स, फिर आगे का वर्ड बोलेंगे। तो यहाँ देखिए ये क्या है, स्टर, ये क्या है, स्वर्ल, ओके, आप इसमें इस नहीं लगाएंगे। अब यहाँ आते हैं F U R fur, B U R N burn, surf, spur, disturb, हर जगह अर करके साउंड आएगा। अब वहाँ पे आपने देखा ओ और ए को तो हमने नहीं लिया था, क्यों? क्योंकि ओ आर जुड़ता है तो और करके साउंड आएगा और ए आर जुड़ेगा तो आर करके साउंड आएगा।
Corn, fork, lord, sort, torn, car, jar, park, mark, regard. Clear? इसकी भी आप आदत डाल लेंगे। अब आते हैं ओ डब्ल्यू या फिर ओ यू, तो यहाँ पे हम इसे आओ करके पढ़ते हैं, आओ। N O W now, B O W bow, C O W cow, T O W N town, gown, howl, allow. O U T out, loud, noun, pout, round, sprout, out. Okay, आओ करके। ए यू है या ए डब्ल्यू है तो क्या साउंड आएगा? ओ। F A U L T fault, P A W paw, ठीक, ओ का sound. Haunted, fraud, law, dawn. Clear? आगे आते हैं, ए का साउंड आ होता है और ए होता है। ए मैंने आपको शुरू में ही बताया, तो जैसे फास्ट को मैंने बताया फास्ट पढ़ेंगे, बट इसे फास्ट भी पढ़ा जाता है। फ़र्क क्या है, अमेरिकन इंग्लिश में ए का साउंड देते हैं, ब्रिटिश इंग्लिश में आ का साउंड देते हैं। तो इसे अमेरिकन्स बोलेंगे एस्क, ब्रिटिशर्स बोलेंगे आस्क। इसे fast, fast, glass, glass, plant, plant, vast, vast. Clear? अब यहाँ आते हैं, जब ए एल एल है तो आल का साउंड नहीं आता Guys, ध्यान रखिएगा। ए एल एल जब आता है तो ऑल का साउंड आता है। B A L L ball, ball की spelling B O L L नहीं है, बी ए एल एल है, बट बोलते क्या है? Ball, wall, fall, hall, small. ठीक, हाल, फाल, स्मॉल ये नहीं बोलना, औ करके बोलेंगे, ध्यान रखिएगा। ए आर ई जब ये आता है किसी भी वर्ड के एंड में तो एयर करके बोलते हैं इसे, और ए आई आर को भी एयर करके बोलते हैं। So B A R E bare, B A R bar बोला जाएगा, B A R E bear बोला जाएगा। ठीक, और जगहों पे आपने देखा सिर्फ ए साउंड दे रहे थे हम, लास्ट में ई था, बट ए आर ई है तो एयर साउंड आता है। M A R E mare, W A R E ware, S P A R E spare. यहाँ देखिए A I R air, P A I R pair, H A I R hair, despair. तो पी ए आई आर यहाँ और अगर पी ए आर ई यहाँ आपको दिख रहा है, दोनों ही एयर करके बोले जाएंगे, स्पेयर, डिस्पेयर। क्लियर? अब देखिए ओ आई आई या ओ वाई आई दोनों ओए पढ़े जाते हैं, ओए, oil, soil, boil, join, poison, moist, hoist.
Joy, boy, toy, alloy, employ, annoy, destroy. Clear? अब आगे आते हैं डबल ओ। डबल ओ के दो साउंड्स हैं, शॉर्ट यू जो कि उ करके बोला जाएगा, लॉन्ग यू जो कि ऊ करके बोला जाएगा। ये भी आप प्रैक्टिस से सीख पाएंगे। इसे बोलते हैं गुड, लुक, कुक। अब यहाँ ये गुड है बट यहाँ ये जू बन जाता है, ये लुक है ये बन जाता है लूम, ये कुक है ये बन जाता है ब्रूम। यहाँ वुड बोलते हैं, फुट बोलते हैं और यहाँ बलून, प्रूफ खींच कर बोलते हैं। तो ये भी प्रैक्टिस से आएगा आपको। अब आते हैं कुछ और ऐसे लेटर्स हैं जो साथ-साथ एक ही जैसे प्रोनाउंस किए जाते हैं। जैसे मैंने कहा ए एल एल ऑल बोला जाएगा, वैसे ही टी यू आर ई चर बोला जाता है, पॉस्चर, पिक्चर, लेक्चर, फ्रैक्चर। आसान हो गया, इसे टुरे नहीं बोलेंगे। आपने एक जोक भी सुना होगा फुटुरे, और बहुत सारे ऐसे वर्ड्स लोग बनाते हैं, बट फ्यूचर बोलते हैं ना, F U T U R A, फुटुरे नहीं बोलेंगे, फ्यूचर बोलेंगे। तो टी यू आर ई जब भी आए चर बोलना है आपको बस, उसके आगे का मतलब उसके पहले वाला आप देख लीजिए। ओ यू जी एच क्या बोलेंगे, अफ, अफ, okay. So C O U G H cough, enough, rough, tough. अब ध्यान दें ये जो ई है जब ये किसी वर्ड के स्टार्टिंग में आता है तो ई ए का साउंड कभी-कभी देता भी, ऐसा नहीं है कि नहीं देता, बट मोस्टली ये ई का साउंड देता है शुरू में जब आता है ई, ठीक। तो इसे इनफ बोलते हैं, इनफ, इनफ नहीं बोलते। अब आते हैं T I O N शन। टी आई ओ एन को शन पढ़ेंगे, ये आसान है, याद हो जाएगा, बट याद रखिएगा जब टी आई ओ एन के पहले एस आ जाए तो इसे चन पढ़ेंगे, फिर शन नहीं पढ़ेंगे। देखिए addition, action, fraction, section, but अब इनमें देखिए एस टी आई ओ एन है, ये है question, suggestion, bastion, digestion. Digestion को डिजेशन भी बोलते हैं। आगे आते हैं एस आई ओ एन या फिर एस एस आई ओ एन को शन पढ़ते हैं, बट अगर इस एस आई ओ एन से पहले कोई वाउल हो ए ई आई ओ यू तो इसे हम जन पढ़ते हैं, जन नहीं पढ़ते, जन। ये दिख रहा होगा आपको डॉट। ये क्या है, mansion, extension, tension, session, discussion, passion. But यहाँ ये एस आई ओ एन ये विशन नहीं है, विजन। ये क्या है, डिवीजन, ये प्रोविजन, इन्वेजन, इल्यूजन, कंफ्यूजन। अब आगे आते हैं साइलेंट लेटर्स पे। साइलेंट बी अक्सर साइलेंट होता है मोस्ट ऑफ द टाइम जब एम के बाद आए, हमेशा नहीं, बट एम के बाद आए तो अक्सर साइलेंट होता है। नम, इसे नम्ब नहीं पढ़ते, इसे सिर्फ और सिर्फ पढ़ेंगे नम।
ये डम, क्रम, डेट। अब देखिए यहाँ बी साइलेंट है, डेप्ट नहीं है, ये डेट है। प्लमर, आधे से ज़्यादा इंडिया कह सकते हैं 99% लोग प्लम्बर बोलते हैं, बट ये क्या है? प्लमर, प्लमर। यहाँ आते हैं साइलेंट डी, और ज़्यादातर ध्यान दें जब जी ई मतलब डी जी एक साथ है तो यहाँ डी साइलेंट होता है। ये है जज, ग्रज, ब्रिज, पॉरेज, ठीक, यहाँ डी का कोई साउंड नहीं। अब आते हैं silent G, S I G N sign, G N U को ग्नू नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ नू बोलते हैं, नू, जी साइलेंट है। ये क्या है? नोम, नौ, रेन, साई। यहाँ आते हैं एच साइलेंट है, ऑनर, ऑनर, ऑनर पढ़ते हैं, साइलेंट है, और ऑनर की दो स्पेलिंग्स हैं, ब्रिटिश और अमेरिकन का फ़र्क। ये क्या है? आवर, इसे हावर नहीं पढ़ना, आवर, इसे हेयर नहीं पढ़ना, एयर, ओके। अब है silent K, most of the time K के बाद एन है तो ये साइलेंट होता है के, इसे हम क्नी नहीं पढ़ते, इसे नी पढ़ते हैं। New, knob, knock, knife, knowledge. Silent T, fasten, listen, castle, wrestle, T silent है यहाँ पे। आगे आते हैं silent W, wrist, wrong, answer, wrapper. Silent मतलब वो चुप बैठा है वहाँ, है तो एग्जिस्ट कर रहा है बट उसकी वैल्यू नहीं है, पढ़ा नहीं जा रहा है वहाँ पे वो। तो अब आपके लिए पैराग्राफ है ताकि आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर पाएँ, जो अभी सीखा है उसी को तो आजमाना है। तो a great summer vacation title है, आई को आई पढ़ेंगे, जे यू एस टी। अब ये छोटा सा वर्ड है ना, थ्री और फोर लेटर्स वाला, तो यहाँ पे यू का साउंड क्या है? अ। इसे जस्ट नहीं बोलना, क्या बोलना है? Just. I just, R E को री बोलते हैं। कुछ चीज़ें यहाँ भी आप सीखेंगे। आर ई जब भी आएगा री होएगा वो री। अब ये क्या है? यू आर को क्या बोलना है? अर, टर्न, ठीक, returned. F R O M, from, ओ का साउंड आएगा, छोटा वर्ड है। द, टी एच ई को द बोलते हैं। अगर इसके बाद जो वर्ड है वो वाउल साउंड से शुरू हो, मतलब स्वर की ध्वनि आ रही हो, तो इसे दी बोलते हैं, बट ये तो कॉन्सोनेंट है तो हम इसे द बोलेंगे, द। अब G R E A T क्या बोलेंगे? ग्रेट। अब उसमें ई एस टी जुड़ गया, est, greatest. S U M sum हुआ, एम ई आर मर हुआ, समर। समर नहीं बोलना, समर। यहाँ आते हैं vacation, T I O N शन होता है ना, वेकेशन। अब देखिए it, I T, it, W A S was. अब ये आपका एक्सेप्शन हो गया, मैंने आपसे कहा था ए का साउंड आएगा, बट यहाँ इसे वॉज बोलते हैं। एस ओ सो हो गया, छोटे से वर्ड में ओ का साउंड आएगा अगर एस ओ है या एन ओ है, ये भी एक्सेप्शन ही था। एफ ए एन फैन हो गया, टी ए एस टैस हो गया, टी आई से टिक। तोड़ लेते हैं ना, let's break down these long words, इन्हें छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ के भी पढ़ सकते हैं आप। फैंटास्टिक, फैंटास्टिक। फिर आई, अब ये है नेवर बोला जाएगा, ई आर अर, और इसे ने पढ़ेंगे, नेवर।
वांटेड, डब्ल्यू ए जब आता है तो वो वॉ का साउंड देता है, इसीलिए वहाँ डब्ल्यू एस वॉज और डब्ल्यू ए एन वॉन पढ़ा जा रहा है। So wanted it to, T O to है, एस ओ सो है, ये एक्सेप्शंस हैं, ध्यान रखिएगा, इनकी आपको प्रैक्टिस करनी होगी। E N D end, I, अब मैंने आपसे कहा था ई जो है ज़्यादातर ई की ध्वनि देगा, बट ई एन डी में ये एंड है, ठीक, छोटा वर्ड मैंने बताया था ई होगा, ए साउंड। आई स्पेंट, छोटा वर्ड ई है, एक वाउल, ए का साउंड, स्पेंट, ए का साउंड, एंड। अब यहाँ आते हैं E I G S T eight, E I G S T eight, यहाँ जी एच साइलेंट है आपका। डी ए वाई क्या पढ़ेंगे, डे, खींच के बोलेंगे, डेज इन पेरिस, ये तो जगह का नाम है, फ्रांस जगह के नाम तो अपने हिसाब से बोले जाते हैं। एम वाई क्या होगा, आई करके साउंड करेंगे, my. B E S T A sound best, F R I E N D S friends, Rohan and Kiara. W E N T went, W I है विथ मी, अब यहाँ टी एच स साउंड देता है with. We had, H A D had, फिर ए या फिर अ जो भी बोले आप। फिर क्या है ये beautiful, F U L full, hotel, hotel. अब ये क्या है रूम, ऊ साउंड खींच के, इन, फिर the Latin quarter and it. अब ये तो वो है वॉजंट, जब हम साथ में बोलते हैं नॉट को लगा के तो बोला जाएगा वॉजंट। अब ये यहाँ ई पढ़ा जाएगा और ये ए, इवन, एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव। ध्यान दें अगर अलग से आए एस आई वी तो साइव कहेंगे, बट अब साथ में है तो ये सिर्फ पढ़ा जाएगा expensive. W E V H A D had a B A L C O N Y, अब ये कनी है, ये बाल है, balcony. With a wonder, W A N D E R wonder, F U L full. अब यहाँ ई डब्ल्यू यू करके पढ़ेंगे ना तो view, V I W view. समझ में आया आपको कि किस तरीके से हम कोरिलेट करते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं। एक बार में नहीं आएगा बट आपको बार बार प्रैक्टिस करनी होगी। आई एम श्योर कि आपको बहुत कुछ इसमें समझ में आ गया। अगर आप इस चीज़ को और अच्छे से सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को दोबारा तुरंत अभी देख लें और फिर आप कुछ पैराग्राफ्स देखें, निकालें अपनी बुक्स में से और प्रैक्टिस करें। Guys, पढ़ना हो या बोलना हो या लिखना हो, हर चीज़ की प्रैक्टिस करनी पड़ती है। एक बार में कोई चीज़ आना बहुत मुश्किल है। प्रैक्टिस कीजिए बहुत सारी। एंड आई होप कि अब आप वीडियो को शेयर कर देंगे, एटलीस्ट तीन लोगों के साथ आपको शेयर करना याद है ना आपको। आई होप कि आपने कमेंट सेक्शन में दिल मांगे मोर भी लिख दिया होगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। तो बस मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जय हिंद।